हेलो फ्रेंड्स, मैं Savita shekhawat, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की हमारी जो रेसिपी है वो एकदम हेल्दी, टेस्टी और एकदम ही लाजवाब सी रेसिपी है। एकदम आसान तरीके से बनाई जाती है और इसको हमने बिना तेल के केवल एक चम्मच घी से बनाकर तैयार किया है। बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है और जब आप इसको गर्मा गर्म खाएंगे तो आपको टेस्टी भी बहुत ज़्यादा लगेगी। और वैसे बच्चे सब्जी खाना बहुत कम पसंद करते हैं और ख़ासकर लौकी को तो बच्चे छूते तक नहीं हैं, इसलिए आप इस तरीके से उनको अगर लौकी से भी नाश्ता बनाकर देंगे तो वो दौड़ दौड़ कर खाएंगे, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा सभी को। तो चलिए जल्दी से इसको बना लेते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम लौकी को छिलका निकाल कर धोकर अच्छे से इसको ग्रेट करके तैयार करेंगे। उसके बाद में आगे का प्रोसेस करेंगे। तो पहले हम इसका छिलका निकाल लेते हैं और उसके बाद में हमें इसको अच्छे से धोकर लेना है। दो तीन बार पानी डाल डाल कर एकदम साफ हो जाए। तो यहाँ पे हमने लौकी को छिलका निकालने के बाद में धो लिया है। अब एक ग्रेटर ले लेंगे और ग्रेटर की सहायता से इसको हम इस तरीके से ग्रेट करेंगे। आपके पास जो भी ग्रेटर हो आप उसी में इसको ग्रेट कर सकते हो, थोड़ा सा मोटा या फिर पतला जैसा भी। ग्रेट करने के बाद में आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि लौकी के अंदर जो है ज़्यादा जूस नहीं है। अगर इसके अंदर ज़्यादा जूस होता तो थोड़ा सा हम निकाल देते, नहीं तो हमें बेसन ज़्यादा डालना पड़ता। तो मैं इसके अंदर अब बाकी के मसाले ऐड कर रही हूँ। तो हमने यहाँ पे हरा धनिया, हरी मिर्ची और एक मीडियम आकार की प्याज थी उसको एकदम बारीक कट किया है और साथ में ये लहसुन और अदरक का पेस्ट इसके अंदर डाल लेंगे और आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स लेंगे, आधा छोटा चम्मच लेंगे हम गरम मसाला, साथ में आधा छोटा चम्मच इसमें डालेंगे चाट मसाला। और ये हमने काली मिर्ची का पाउडर लिया है वन फोर्थ चम्मच, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। और साथ में हमने ये बेसन लिया है, तो यहाँ पे हम इसमें तीन से चार चम्मच बेसन डाल लेंगे। अब इसको हमें हाथ या चम्मच की सहायता से इसी तरीके से मिलाना है, इसमें पानी वगैरह बिल्कुल भी मिक्स नहीं करना है। जो लौकी का जूस है उसी में हम इसको मिलाकर तैयार करेंगे। आप इसको इस तरह से मिलाते जाएंगे तो ये अपने आप एकदम अच्छा सा बनके तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने कलर के लिए इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल लिया है। अब इसको अच्छे से मिला लेते हैं। मिलाने के बाद में इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए, ये इसी तरह का बनकर तैयार होना चाहिए। अब आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने खमन वाली ट्रे में थोड़ा सा घी से ग्रीसिंग कर लिया है और अब ऊपर से पूरा पेस्ट इसके अंदर डालेंगे और अच्छे से इसको हम एक सार कर देंगे फैलाकर इस तरीके से। अब इसके बाद में हमने गैस के ऊपर एक कढ़ाई रख ली थी और उसके अंदर हमने थोड़ा सा पानी डाल लिया है और साथ में ही हमने एक स्टैंड रख लिया है। अब स्टैंड के ऊपर हम ये हमारी प्लेट रख देंगे जिसमें हमने बैटर डालकर तैयार किया है और ऊपर से इस पर हम ढक्कन लगा देंगे। अब गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। पहले हम दो मिनट गैस का फ्लेम फुल रखेंगे, उसके बाद में इसको हमें धीमी धीमी आंच पर लगभग पंद्रह मिनट तक पकाकर तैयार करना है। उसके बाद में हम इसको चेक करेंगे। पंद्रह मिनट के बाद में आप चाकू लेकर इस तरीके से इसको चेक कीजिए। अगर चाकू के ऊपर पेस्ट लग रहा है इसका मतलब ये कच्चा है और नहीं लग रहा है तो ये पक गया है। तो यहाँ पे हमारा तो ये पक कर तैयार हो गया है।
अगर आपको लगे कि ये चाकू पे चिपक रहा है तो आप इसको दो मिनट और पका लें। तो हम इसको उतार लेते हैं और आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने गैस पे एक फ्राई पैन में थोड़ा सा घी डाल लिया है, यानी एक छोटा चम्मच। जब तक घी गर्म हो रहा है हम इसके स्लाइस कट करके तैयार कर लेंगे। ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है तो अब इसको हम कट कर लेते हैं। तो आप चाकू की सहायता से अपनी पसंद के अनुसार इसके स्लाइस कट कर सकते हो। तो मैंने इसको एकदम बर्फ़ी के आकार का कट किया है, आप अपनी पसंद से इसे कैसा भी आकार दे सकते हो। अब घी को देख लेते हैं, घी हमारा गर्म हो गया है तो इसके अंदर हम तड़के के लिए आधा छोटा चम्मच राई डालेंगे, आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, आधा छोटा चम्मच दरदरी कुटी हुई सौंफ डालेंगे और साथ में हम इसमें एक छोटा चम्मच सफ़ेद वाले तिल डाल लेंगे और दो पिंच के बराबर हींग। और इसके बाद में हम थोड़ा सा करी पत्ता इसके अंदर डालेंगे तो उससे इसका जो फ्लेवर है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है। तो करी पत्ता भी डाल लिया हमने, दस पंद्रह पत्ती इसकी डाल ली है। अब इसको हल्का सा सोते होने देंगे। उसके बाद में हम डालेंगे इसके अंदर दो छोटे चम्मच नारियल का बुरादा या खोबरा का बुरादा, जो भी आपके पास हो आप डाल सकते हो। और हल्का सा भुनते ही हम इसके अंदर डाल लेंगे हमारा बनाया हुआ नाश्ता। अब इसको एकदम लो फ्लेम पे इसी प्रकार से हम लगातार चलाते हुए लगभग दो मिनट तक पका लेंगे। दो मिनट के बाद में हमारा नाश्ता जो है खाने के लिए तैयार हो जाएगा। इससे ज़्यादा इसको हमें नहीं पकाना है। और सच मानिए फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। आप इसको हरी चटनी के साथ या फिर इमली की चटनी और नारियल की चटनी के साथ आप इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और फ्रेंड्स, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक करने से हमें पता लग जाता है कि आपको हमारे वीडियोज़ पसंद आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी ज़रूर बनाइए, सभी को खिलाइए, क्योंकि एक तो लौकी से बनी हुई, ऊपर से बिना तेल की एकदम हेल्दी सी रेसिपी है। और अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो अपना फीडबैक जरूर दे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।